नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel N C chemistry Guruji पे। और आज हम बात करेंगे REET C TET level two विज्ञान model paper के बारे में। टॉपिक हमारा रहेगा reet science biology का टॉपिक पौधों के प्रकार व विभिन्न भाग से संबंधित प्रश्न उत्तर हम देखेंगे। इससे पहले के model paper watch करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद होम पेज पर जाकर आप PLAYLIST में topic wise model papers देख सकते हैं, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, Science से रिलेटेड और जो रीट के विविध टॉपिक हैं विज्ञान एंड प्रौद्योगिकी, इनसे संबंधित भी आप model paper watch कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का model paper. Question number one है, पत्तियों में शिराविन्यास पाया जाता है। ए ऑप्शन है जालिकावत शिराविन्यास, बी ऑप्शन है समानांतर शिराविन्यास, सी ऑप्शन है दोनों ए व बी और डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसके अंदर जो सी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। यहाँ पर दोनों ऑप्शन सही है, यानी कि जालिकावत शिराविन्यास और समांतर शिराविन्यास दोनों तरह के शिराविन्यास पत्तियों में पाए जाते हैं। तो इसमें सी ऑप्शन सही होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, निम्न में से पुष्प के विभिन्न भागों में कौन सा या कौन से सम्मिलित नहीं है। जो पुष्प के विभिन्न भागों में नहीं आते हैं उसके बारे में पूछा है। और पांच ऑप्शन या पांच तरह के भाग हमें बता रखे हैं पुष्प के यहाँ पर। उसके बाद ऑप्शन हम देखेंगे। पहला भाग पुंकेसर, दूसरा स्त्रीकेसर, तीसरा मूलांकुर, चौथा पंखुड़ियाँ और पांचवा बाह्य दलीय। पांच भाग दे रखे हैं और हमें इसमें से वो भाग का चयन करना है, पुष्प के उस भाग का चयन करना है जो सम्मिलित नहीं है पुष्प के विभिन्न भागों में। ए ऑप्शन है केवल एक व दो, बी ऑप्शन है केवल तीन, सी ऑप्शन है केवल दो और डी ऑप्शन है केवल चार व पाँच। तो इसमें जो बी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर, केवल तीन, यानी कि ये जो मूलांकुर वाला भाग होता है ये पुष्प के विभिन्न भागों में सम्मिलित नहीं होता है। तो इसमें बी ऑप्शन करेक्ट होगा, केवल तीन। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागफनी के पौधे में प्रकाश संश्लेषण सामान्यतः किस भाग में होता है? ए ऑप्शन है जड़ों में, बी ऑप्शन है पत्तों में, सी ऑप्शन है तने में और डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसके अंदर जो सी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। यहाँ पर तने में जो है प्रकाश संश्लेषण सामान्यतः पाया जाता है नागफनी के पौधे में। जो नागफनी का पौधा होता है उसमें सामान्यतः तने में प्रकाश संश्लेषण होता है। तो इसमें सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भी भाग में विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है? ए ऑप्शन है अपस्थानिक मूल, बी ऑप्शन है अवस्तंभ मूल, सी ऑप्शन है तंतुमय मूल, डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसके अंदर जो ए ऑप्शन होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा, अपस्थानिक मूल इसमें करेक्ट आंसर होगा। यानी मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भी भाग में विकसित होने वाली जड़ें अपस्थानिक मूल कहलाती है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्तों का जो भाग टहनी से जुड़ा होता है उसे क्या कहा जाता है? ए ऑप्शन है शिरा, बी ऑप्शन है पर्णवृंत, सी ऑप्शन है फलक और डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसमें जो बी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पत्तों का जो भाग टहनी से जुड़ा रहता है उसे पर्णवृंत कहा जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फलीदार पौधों में किस प्रकार की जड़ें पाई जाती है? ए ऑप्शन है चूषकीय जड़ें, बी ऑप्शन है गांठदार जड़ें, सी ऑप्शन है शंकु रूपी जड़ें और डी ऑप्शन है ग्रंथि का जड़ें। तो इसके अंदर जो डी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ग्रंथि का जड़ें। यानी कि जो फलीदार पौधे होते हैं उसके अंदर ग्रंथि का जड़ें पाई जाती है। इसमें डी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जड़ें मिट्टी से क्या अवशोषित करती है? ए ऑप्शन है गैसें, बी ऑप्शन है पानी एवं खनिज, सी ऑप्शन है दोनों और डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसके अंदर जो बी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। यहाँ पे पानी एवं खनिज, अर्थात जड़ें जो होती है मिट्टी से पानी और खनिज को अवशोषित करती है। एवं नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्णकाय स्तंभ जिसको इंग्लिश में कहा जाता है फिलोक्लेड, किसका एक रूपांतरण है? ए ऑप्शन है तना, बी ऑप्शन है पत्ती का, सी ऑप्शन है जड़ का और डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसके अंदर जो ए ऑप्शन होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा, तने का। यानी जो पर्णकाय स्तंभ होते हैं फिलोक्लेड, वह तने का एक रूपांतरण होते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जड़ों के कार्य कौन सा या कौन से हैं? ए ऑप्शन है पौधों को जकड़ कर रखना, बी ऑप्शन है परिवहन करना, सी ऑप्शन है भोजन संग्रह करना और डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसके अंदर जो डी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। जड़ों के कार्यों की अगर हम बात करें तो पौधों को जकड़ कर रखना, परिवहन करना और भोजन संग्रह करना, ये सभी जो है जड़ों के कार्य होते हैं। तो इसमें डी ऑप्शन करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंटोमोफिली परागण किसके द्वारा होता है? ए ऑप्शन है वायु द्वारा, बी ऑप्शन है जल द्वारा, सी ऑप्शन है कीटों के द्वारा और डी ऑप्शन है जंतुओं के द्वारा। तो इसमें जो सी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कीटों के द्वारा। यानी कीटों के द्वारा जो परागण होता है वो एंटोमोफिली परागण कहलाता है। कीटों को इंग्लिश में इंसेक्ट्स बोलते हैं। तो कीटों के द्वारा जो परिगण होगा परागण होगा वो कहलाएगा एंटोमोफिली। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेतों में उगी घास, छोटे पौधे आदि खरपतवार वर्ग में आते हैं। ये कोमल तने छोटे पौधे क्या कहलाते हैं? ए ऑप्शन है झाड़ी, बी ऑप्शन है शाक, सी ऑप्शन है वृक्ष और डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसके अंदर जो बी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, शाक। यानी खेतों में उगी घास, छोटे पौधे आदि खरपतवार वर्ग में आते हैं और ये कोमल तने छोटे पौधे शाक कहलाते हैं। तो इसमें बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ों को क्या कहा जाता है? ऐसी जड़ें जो मूलांकुर से विकसित होती है उन्हें क्या कहा जाता है? ए ऑप्शन है श्वसन मूल, बी ऑप्शन है अपस्थानिक मूल, सी ऑप्शन है तंतुमय मूल और डी ऑप्शन है मूसला मूल। तो इसके अंदर जो डी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, मूसला मूल। यानी मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ों को मूसला जड़ें कहा जाता है। इसमें डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसमें फूल पाया जाता है? फूल यानी पुष्प पाए जाते हैं, वो कौन सा वर्ग है? ए ऑप्शन है ब्रायोफाइट्स, बी ऑप्शन है आवर्तबीजी, सी ऑप्शन है टेरिडोफाइट्स, डी ऑप्शन है अनावर्तबीजी। तो इसके अंदर जो बी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा, आवर्तबीजी। जो आवर्तबीजी होते हैं इनके अंदर फूल या पुष्प पाए जाते हैं। तो इसमें बी ऑप्शन करेक्ट होगा, आवर्तबीजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक जड़ नहीं है? ए ऑप्शन है मूली, बी ऑप्शन है शकरकंद, सी ऑप्शन है आलू और डी ऑप्शन है गाजर। तो इसके अंदर जो सी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। यहाँ पे आलू जो होता है ये एक जड़ नहीं होती है, आलू जो है कंद होता है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट होगा, आलू एक जड़ नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तने या जड़ की मोटाई के लिए कौन सा ऊतक उत्तरदायी होता है? ए ऑप्शन है विभज्योतक, बी ऑप्शन है संवहन ऊतक, सी ऑप्शन है आधारी ऊतक, डी ऑप्शन है त्वचीय ऊतक। तो इसके अंदर जो ए ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। विभज्योतक जो होते हैं यही तने या जड़ की मोटाई के लिए उत्तरदायी होते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर सेट ज़रूर करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? ए ऑप्शन है फिनोलॉजी, बी ऑप्शन है पेलेनोलॉजी, सी ऑप्शन है एग्रेस्टोलॉजी और डी ऑप्शन है एंथोलॉजी। तो इसके अंदर जो डी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। एंथोलॉजी जो होता है यही होता है पुष्पों का अध्ययन, यानी study of flowers, that is anthology. D option correct. Next question देखते हैं, पौधों में वाष्पोत्सर्जन का कार्य कौन करता है? ए ऑप्शन है फल, बी ऑप्शन है पत्ते, सी ऑप्शन है जड़ें और डी ऑप्शन है तने। तो इसके अंदर जो बी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। पत्ते जो होते हैं यानी पत्तियां, यही पौधों में वाष्पोत्सर्जन का कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से श्वसन मूल, जिनको हम इंग्लिश में बोलते हैं न्यूमेटोफोर्स, सामान्यतः किस में मिलती है? ए ऑप्शन है मैंग्रोव पादपों में, बी ऑप्शन है जलोदभिद पादपों में, सी ऑप्शन है शुष्कोद्भिद पादपों में और डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसके अंदर जो ए ऑप्शन होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा, मैंग्रोव पादपों में। जो मैंग्रोव पादप होते हैं उनके अंदर श्वसन मूल अर्थात न्यूमेटोफोर्स पाए जाते हैं, तो इसमें ए ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गूदेदार थैलेमस किसमें खाने योग्य भाग होता है? ए ऑप्शन है टमाटर, बी ऑप्शन है सेब, सी ऑप्शन है आम और डी ऑप्शन है संतरा। तो इसके अंदर जो बी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सेब यानी एप्पल, यानी गूदेदार थैलेमस सेब में खाने योग्य भाग होता है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट होगा, सेब। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूल गोभी में पौधे का उपयोगी भाग कौन सा होता है? ए ऑप्शन है ताज़ा पुष्प समूह, बी ऑप्शन है पत्ते, सी ऑप्शन है भूमिगत डंक और डी ऑप्शन है जड़। तो इसके अंदर जो ए ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ताज़ा पुष्प समूह, यानी जो ताज़ा पुष्प समूह होता है वही फूल गोभी में पौधे का उपयोगी भाग होता है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पौधों के वर्ग कौन सा या कौन से हैं? ए ऑप्शन है वृक्ष, बी ऑप्शन है शाक, सी ऑप्शन है झाड़ी और डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसके अंदर जो डी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि वृक्ष, शाक और झाड़ी ये सब पौधों के वर्ग के अंतर्गत आते हैं, तो इसमें डी ऑप्शन करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से विसर्पी लता का उदाहरण कौन सा है? विसर्पी लता का उदाहरण कौन सा है ये बताना है। चार ऑप्शन हमें इसके लिए दे रखे हैं। ए ऑप्शन है सरसों, बी ऑप्शन है नीम, सी ऑप्शन है ककड़ी और डी ऑप्शन है बबूल। तो इसके अंदर जो सी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ककड़ी।
ककड़ी जो है विसर्पी लता का उदाहरण होती है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्प में नर तथा मादा जनन अंग क्रमशः कौन से होते हैं? ए ऑप्शन है दल तथा बाह्य दल, बी ऑप्शन है पुमंग तथा जायांग, सी ऑप्शन है वर्तिका तथा परागकण और डी ऑप्शन है बाह्य दल तथा दल। तो इसके अंदर जो बी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा, पुमंग तथा जायांग। यानी कि जो नर जनन अंग होते हैं पुष्प में वो तो पुमंग होते हैं और जो मादा जनन अंग होते हैं पुष्प में वो जायांग कहलाते हैं। तो इसमें बी ऑप्शन करेक्ट होगा, पुमंग तथा जायांग। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जलीय पौधा कौन सा है? जलीय पौधे का उदाहरण पूछा गया है प्रश्न के अंदर। चार ऑप्शन हमें दे रखे हैं। ए ऑप्शन है तुलसी, बी ऑप्शन है बांस, सी ऑप्शन है हाइड्रिला और डी ऑप्शन है आंख। तो इसके अंदर जो सी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हाइड्रिला जो होता है ये एक जलीय पौधे का उदाहरण होता है। C option correct, hydrilla. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृक्षों का वर्गीकरण किया जाता है। ए ऑप्शन है पेड़ के फैलाव या कोमलता के आधार पर, बी ऑप्शन है तने की मोटाई या दुर्बलता के आधार पर, सी ऑप्शन है पादप की लंबाई के आधार पर और डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसमें जो डी ऑप्शन होगा वो राइट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। यानी पेड़ के फैलाव या कोमलता के आधार पर, तने की मोटाई दुर्बलता के आधार पर और पादप की लंबाई के आधार पर, ये सभी वृक्षों के वर्गीकरण से संबंधित होते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताएं और आपके कितने राइट हुए ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से ज़रूर करें और अपने जो एल टू Science फ्रेंड्स हैं उनके साथ शेयर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा हमने एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में भी अन्य मॉडल पेपर्स के लिंक्स दे रखे हैं, वहाँ पर जाकर आप उनको वॉच कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।